Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ जिससे आपके हेयर्स तो रिमूव होंगे ही, आपका ग्लो भी भर भर के आएगा, फेस पे ग्लो आएगा, मोटे तीखे हेयर्स जो हैं वो भी इसमें परमानेंटली रिमूव हो जाएंगे और चेहरा इतना ज़्यादा खिल उठेगा जैसे कि नई दुल्हन का हो, एकदम बढ़िया सा। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको सीक्रेट मैं आपको बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, मैं पार्लर नहीं जाती हूँ, हेयर्स ना रिमूव कराती हूँ ना ही वैक्स कराती हूँ। मेरे भी मोटे तीखे बाल थे, मेरा भी मेरे भी फेस पे बाल अभी भी हैं, लेकिन मैं जो सॉल्यूशन यूज़ करती हूँ, नए नए सॉल्यूशन यूज़ करती हूँ, रेमेडीज़ जो बनाती हूँ, जो आपके साथ शेयर भी करती हूँ, वो सारी रेमेडीज़ मैं अपने फेस पे यूज़ करती हूँ। समय समय पर जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं ये रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ, जिससे मेरे चेहरे पे बाल नहीं आते हैं और ना ही मुझे पार्लर जाने की ज़रूरत पड़ती है। तो आप भी इन रेमेडीज़ का यूज़ करके टाइम टाइम पे अगर आप इन्हें यूज़ करते हैं तो आपके भी शरीर से सारे अनचाहे बाल निकल जाएंगे और चेहरा तो ग्लो करेगा, एकदम बढ़िया शीशे की तरह चेहरा आपका चमकने लगेगा, इतना अच्छे से इसमें ग्लो आता है। तो चलिए मैं रेमेडी बनाना शुरू करती हूँ। एक मुझे बाउल ले लेना है हमें, उसमें हमें ले लेना है फिटकरी। फिटकरी के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, आप सभी जानते हैं। फिटकरी का नेचर होता है वो हेयर्स जो हैं वो रिमूव करती है, unwanted hair को रिमूव करती है और उनके हेयर्स जो होते हैं उनकी जड़ों तक को ख़त्म कर देती है, कभी और जल्दी से आने नहीं देती नए हेयर्स को। अगला हमें ले लेना है जौ का आटा। जौ का आटा जो इसमें चिपचिपापन होता है उससे हेयर्स रिमूव होते हैं। ये भी hair removal करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। अगली चीज़ हमें ले लेनी है शहद। शहद हमें एक चम्मच भर के ले लेना है। आप जानते, आपको अगर शहद सूट नहीं करता है तो आप शुगर पाउडर ले सकते हैं, लेकिन अगर आप शहद ही लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि शहद हमारी चेहरे जो लूज़ स्किन हो जाती है उसे टाइट करने का काम करता है। और अगली चीज़ हमें ले लेनी है दही।
दही हमारे चेहरे पर, जैसे आप जानते ही हैं, क्लीनिंग का काम करता है, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और हमें ले लेना है जितना एक बार ब्रश में हम लेते हैं उतना पेस्ट ले लेना है। एक बार ब्रश में जितना भी हम पेस्ट करते हैं आप उतना ही हमें लेना है, क्योंकि हम फेस पे इसे यूज़ करने करेंगे। जैसे कि हम थ्रेडिंग कराते हैं, वैक्सिंग कराते हैं, जो कालापन आ जाता है उस कालेपन को ये टूथपेस्ट जो है वो कम करता है, उसे ख़त्म करता है, एकदम ख़त्म कर देता है। इतना ज़्यादा ये हेल्पफुल होता है, क्लीनिंग हाइजीन, क्लीनिंग हैक्स का काम करता है। ये रेमेडी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। इसे हमें इस दो से तीन मिनट तक इसे हमें मिक्स करना है, जिससे ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। अब हमें फेस को क्लीन कर लेना है एकदम साफ पानी से, क्लीन वाटर से हमें फेस को क्लीन कर लेना है। देखिए आपको मेरे चेहरे पर हेयर्स नहीं दिख रहे होंगे, क्योंकि मैं जो भी रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ अपने फेस पे ही ट्राई करती हूँ, तब मैं आप सबके सामने उसे लेके आती हूँ। तो इसे हमें लगा लेना है। इससे आपको एक चीज़ बता देती हूँ, इससे आपके हेयर्स तुरंत रिमूव नहीं होंगे, धीरे धीरे करके अगर आप एक से डेढ़ महीने तक आप इसका इस्तेमाल करती हैं तो आपके हेयर्स की ग्रोथ जो है वो ना के बराबर हो जाएगी, एकदम धीरे धीरे ख़त्म ही हो जाएगी, ग्रोथ नहीं होगी। नए बाल जब नहीं उगेंगे तो फेस पे unwanted hair आएंगे ही नहीं। इनका हमें इस्तेमाल करना है। आप जैसे थ्रेडिंग करा के आती हैं उसके बाद भी आप इसे इस्तेमाल कर सकती हैं। इसका आप एक, एक तरीके से जैसे फेस पैक होता है उस तरीके से आप इसे इस्तेमाल कर सकती हैं। जो रोम छिद्र होते हैं हमारे फेस पे उन्हें ये बंद करता है और उसको अंदर से उसकी जड़ों को ख़त्म कर देता है। ये फिटकरी का बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। और जो शहद होता है वो हम उसका टाइटनिंग का काम करता है। तो हमें शहद और दही भी तो क्लीनिंग हाइजीन हैक्स हैं, तो दही भी फेस पे ग्लो ही लाता है। जब क्लीनिंग करता है डेड स्किन निकल जाती है। इस तरीके से हमें सर्कुलर मोशन में ही अपने फेस पे मसाज करनी है। थोड़ा-थोड़ा इसे हमें लगाना है। फेस पे ग्लो बहुत अच्छा सा आएगा, एकदम शीशे की तरह चेहरा चमकने लगेगा। और आप सोचें एक ही बार में हो जाए तो एक बार में नहीं होगा। मैं आपको बताए दे रही हूँ कि हाँ, क्लियर कर देती हूँ कि आपको एक बार में रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, थोड़ा सा तो अंतर आएगा ही। अगर आप हफ्ते भर यूज़ करती हैं, एक हफ्ते के बाद आप देखेंगे कि आपका चेहरा एकदम ग्लोइंग हो जाएगा। और अगर आप एक से डेढ़ महीने तक करते हैं, इसका यूज़ करती हैं, तो आपके फेस पे हेयर्स बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं होगी। मेरे फेस पे हेयर ग्रोथ नहीं होती है। आपको मेरे शरीर पे कहीं भी ये देखिए, जैसे हाथ पे या आप देख रहे हैं हेयर्स नहीं है। इसे हमें दो से तीन मिनट तक अपने चेहरे पे रखना होगा। उसके बाद हमें चेहरे को साफ़ कर लेना है। इससे आपका चेहरा धीरे धीरे चमकने लगेगा और हेयर्स रिमूव हो जाएंगे। हेयर्स तो रिमूव हो ही जाएंगे, अगर परमानेंटली यूज़ करते हैं तो हेयर्स भी रिमूव होंगे। देखिए आपको चेहरे पे अंतर दिख रहा होगा कि हाँ, चेहरे पे अंतर आया है, एक बार में ही इसमें फ़र्क दिखा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने में आप बहुत कंजूसी करते हैं। आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन इतना हज़ारों गुना बढ़ जाता है। आपका प्यार हम मुझे पता, हमें पता चलता है कि आप हमें, हमारी वीडियोस को प्यार दे रहे हैं। इसे हमें क्लीन कर लेना है अच्छे से, एकदम अच्छे से इसको हमें साफ़ कर लेना है साफ़ पानी से। अगर आपको पास पानी नहीं है उस टाइम उस जगह पे, तो आप इसमें जैसे गुनगुने पानी से अपने कोई भी कॉटन का कपड़ा या सॉफ्ट हैंकी होता है, उससे आप अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं। बढ़िया ग्लोइंग देखिए रिज़ल्ट आया है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया है। आप इस फेस को कैसे क्लीन कर सकते हैं, कितना बरकरार रख सकते हैं। अब हमने जो ये फिटकरी का यूज़ किया है तो उसके बाद हम जो भी रेडनेस आ जा, आ जाती है उसको हम ले लेंगे आइस क्यूब। आइस क्यूब से अच्छे से अपने फेस को मसाज करेंगे। जो भी इसमें होगा, जो भी इस लूजनेस जो भी बची होगी उसके, उससे ये एकदम टाइटनेस आ जाती है और ग्लो भी बढ़िया भरपूर आता है। देखिए इस तरीके से हमें अपने फेस को आइस क्यूब से मसाज भी कर देनी है। फ्रेंड्स, काफ़ी हेल्पफुल है, हंड्रेड परसेंट वर्क करती है। मेरी रेमेडीज़ कोई भी फेक नहीं होते। आपके जब कमेंट आते हैं कि आप फेक वीडियो बनाती हैं तो बहुत कष्ट होता है, क्योंकि मैं रेमेडी यूज़ करती हूँ, उनका रिज़ल्ट मुझे जब समझ में आता है तभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मैं आपके साथ शेयर इसलिए करती हूँ कि आपको भी पार्लर जाना ना पड़े, भर भर के जो आप पैसा खर्चा करती हैं वो ना खर्चा करना पड़े। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं इस तरीके की नई वीडियोस लाती रहती हूँ। तो फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। बाय।